हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आपको नारियल के बहुत ही ज़्यादा जूसी और टेस्टी लड्डू बता रही हूँ, जो काफ़ी कम टाइम में और बहुत ही कम सामान से आप इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फिर इनको बनाकर तैयार करते हैं। ये देखिए, मैं आपको तोड़कर दिखा रही हूँ। तो कितना ज़्यादा सॉफ्ट मुँह में घुलने वाला ये लड्डू तैयार हो चुका है। अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसको बनाने के लिए मैंने ये जो पानी वाले नारियल रहते हैं वही लिया है, मेरे पास रखा हुआ था। तो मैंने सोचा चलिए लड्डू बनाते हैं। मैंने इसका जो ब्लैक पार्ट है वो हटा दिया है और इसके बाद ही इसको ग्रेट कर लिया है। अब मैं इसको ग्राइंड कर रही हूँ, इसीलिए मैं इसमें चीनी ऐड कर रही हूँ। तो चीनी में थोड़ा सा कम ही ऐड कर रही हूँ, आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद मैं इसमें इलायची डालूँगी और इसका एक फ़ाइन कह सकते हैं पाउडर तो नहीं बनेगा, लेकिन इसको अच्छा खासा फाइन ग्राइंड करना है। ये देखिए, इसको अच्छा खासा ग्राइंड कर लिया है। अब चलिए अगली प्रोसेस पूरी करते हैं। इसको मैंने कढ़ाई में ले लिया है और इसको थोड़ी देर तक आपको इसी तरह से ही चलाना है, वो भी मीडियम फ्लेम पर। इसके पहले ही मैं इसमें मलाई ऐड कर रही हूँ। ये मिठाई आपकी ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार मिनट में ही तैयार हो जाती है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ बहुत ही कम प्रोसेस। ये देखिए, मैंने इसमें तीन से चार चम्मच मलाई ऐड कर दी है, फ्रेश मलाई है। और इसके बाद ही मैं जो दस रुपये वाला मिल्क पाउडर का पैकेट आता है ना, वही ले रही हूँ। इससे काफ़ी अच्छी रिचनेस आएगी। तो मिल्क पाउडर तो सभी जगह मिल जाएगा, आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। और बस अब इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। चीनी तो इसमें पहले से ही ऐड है, सिर्फ इतने ही इंग्रेडिएंट से मैं इसको बनाकर आपको दिखाऊँगी। थोड़ा सा मैं आपको बताऊँगी और भी क्या ज़रूरत पड़ेगी। थोड़ी देर तक मीडियम फ्लेम पर मैं इसको इसी तरह से ही चलाती रहूँगी। थोड़ा सा इसको लिक्विड करने के लिए मैं इसमें दूध ऐड कर रही हूँ। तो दूध मैं आधा कप ही ऐड कर रही हूँ, जो चाय वाला कप रहता है ना, वही आधा कप दूध मैंने ऐड किया। और इसको अब ये मीडियम टू हाई फ्लेम पर मैं इसी तरह से ही चलाते हुए पकाती रहूँगी और थोड़ी ही देर में इसमें थिकनेस आने लगेगी। ये देखिए, जब इस तरह से लिक्विड रहे, अब मैं इसमें थोड़ा सा कलर ऐड कर रही हूँ। ये ऑप्शनल है, कुछ अलग ही लुक देने के लिए मैं इसमें कलर ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो इसी तरह से ही रहने दें या फिर आप इसमें येलो कलर भी ऐड कर सकते हैं। कलर ऐड करने से ये बहुत ही अच्छे लगते हैं देखने में। ये देखिए, तो मैं तो इसी तरह से ही इसको चलाते हुए पकाती जा रही हूँ। इसी तरह से ही आपको भी पकाते जाना है। और ये देखिए, थोड़ी देर में ये डो बनने ही वाला है। इसमें आपको किसी भी चीज़ की और ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, फिर भी ये लड्डू बहुत ही ज़्यादा जूसी बन के तैयार होंगे। यकीन मानिए आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। अगर आपके पास नारियल पानी वाला ना हो, नॉर्मल नारियल हो, यानी कि पका वाला, तो आप वो भी ले सकते हैं, बिना पानी वाला। ये देखिए, जब आप इस तरह से चेक करके देखें, ये डो अच्छा परफेक्ट बनने लगे, यानी कि कोई शेप लेने लगे, तो आप समझ जाएं कि ये बिल्कुल परफेक्ट है। मैं गैस की फ्लेम ऑफ कर दूंगी और इसको ठंडा करूंगी, लेकिन इसको पूरी तरह से ही ठंडा नहीं करना है। और ये देखिए, अब चलिए लड्डू बनाते हैं।
बहुत ही मज़ेदार, आप बहुत कम टाइम में ये लड्डू बनाकर तैयार कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा घी लगाया हाथों में, जिससे ये झटपट से बनते चले जाएँगे। और इसमें आपको ना ही घी की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही किसी और चीज़ की, और नारियल के लड्डू मिनटों में ही तैयार हो जाते हैं। मेरी बेटी को तो बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैं जब भी नारियल या तो आपके यहाँ भगवान जी को चढ़ाएँ या फिर कोई भी त्यौहार पर आएँ तो इस तरह से आप इनके लड्डू बनाकर तैयार कर सकते हैं। मैं भी इनके इस तरह से लड्डू बनाकर तैयार करती हूँ। मेरी बेटी को तो काफ़ी पसंद है। और थोड़ा सा इसमें ऊपर से डेसिकेटेड कोकोनट लगाया और ये लड्डू तैयार हो चुके हैं। कुछ अलग लुक देने के लिए आप चाहें तो इसी तरह से ही रहने दे सकते हैं, लेकिन अगर आप इस तरह से बनाएँगे तो देखने में और खाने में दोनों में ही बहुत ही मज़ेदार ये लड्डू बनकर तैयार होते हैं। ये देखिए बिल्कुल तैयार है। इसमें थोड़ा सा मैं ऊपर से ये देखिए, आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स लगा सकती हैं। मैंने तो ये रोज़ लीफ लगा दी है और इस तरह से मैं इनको सर्व करूँगी। ये देखिए लड्डू तैयार हो चुके हैं। आपको खुद भी यकीन नहीं आएगा, मेरी बेटी ने सिर्फ दो ही दिन में ये सारे लड्डू ख़त्म भी कर दिए थे। बहुत ही मज़ेदार बनते हैं, एक बार इनको ज़रूर ट्राई करें, हो ही नहीं सकता कि आपको ये पसंद ना आए। और कैसे लगे ये ज़रूर बताएँ, और अगर आपको ये पसंद आते हैं तो मैं फिर से कहूँगी चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और ये लड्डू ज़रूर ट्राई करें। नारियल हो तो ठीक है, ना हो तो कोई बात नहीं, मार्केट जाएं और लेकर आएँ, ये तो इजीली मिल भी जाते हैं सभी जगह। बेल आइकन जो दबाते हैं जिससे आपको सारी वीडियोस टाइम टू टाइम मिलती रहते हैं।